काफी लंबे समय के बाद अब जाके सूर्य देपता जी ने दर्सन दिये हैं आपे और इतने दिन लगातार बारिस आने की कारणना हर जगा कुछ न कुछ तो नुकसान हो ही रखा है जैसे हमारे नीची एक खेत में यहां पर की दिवाल ठहे गई है तो चलिए गाइस फिलाल दाजी और मैं निकल चुके हैं इस खुबशूरत से सफर पर बुबुजी के नारे परसों आपने सुने होंगे वहां वाली वीडियो में काफी ज्यादा जोज भरा हुआ अभी बुबु के अंदर बुबु से जानते हैं और बुबुजी आप किसमे थे फिर इंडियन आर् बढ़ते थे आगे बढ़ते हैं अभी फिलाल अम लोग रुखें बंदलीमा से थोड़ा आगे वाले बैंड पर और बंदलीमा में हमारा ना धांग घर यानि पोस्ट आपिस वगेरा भी रहता है तो गाईज अभी फिलाल अम लोग पहुंच चुके हैं राड़गाउं पर और यहां से हमारे ना इस्कूल जाने का रश्ता भी है जहां तक मैंने 10th क्लास तक पड़ा था अभी फिलाल मैं हूँ गंगनाद बाबाजी के मंदिर परिशर में गंगनाद बाबाजी के बारे में कहा जाता कि बाबा डोटी नैपाल के राजा थे तो वह लोग फिलाल और स्वागेत आपका देव भूमी उत्राखन के हडखोला गाउं से जो की मेरा गाउं है गाइच और मैं यहां पहुंच चुका था एक तारिक को तब से लगातार बारिसी हो रही है और आज है नौ तारिक आज हमारा पहला दिन है जब हम लोग घर से बहार निकल लें कहीं गोमने के लिए और हम लोग का प्लान था धजमंदी जाने का बढ़ लें हमने आज का प्लान कैंसल किया था अब देखते हैं होप करते हैं कि कल भी थोड़ा सा धूब खिल जाए उसके बाद हम लोग वहां जाने का परियास करेंगे अगर भगवान का बुलावा आता है तो और आज के दिन की अमारी ना राइड होने वाली है लोकल में देखते हैं कहा तक हम पहुंचते हैं तो चलिए गाईज आज के इस खूब सूरत से नजारों के साथ ये वीडियो करते हैं स्टार्ट कर दो चलिए वाई लोग फिलाल पहुंच चुके हैं हड़कुला के डॉन आदमी के घर पे और डॉन आदमी आपे सुबर सुबर कुछ कारी में बीजी हैं ये गाईज मिलिए डॉन आदमी से और बुबुजी ठीक टाक बुबुजी के नारे पर्सूं आपने सुने होंगे काफी ज्यदा जोज भरा हुए अभी भी भी बुबु के अंदर बुबु से जानते हैं और बुबुजी आप किसमे थे पिर इंडियन आर्मी में किसमें पूरा बताएंगे आप मेरे को तो पता नहीं है पहले मैं फॉज में था जोज हां पिर उसके बाद दुबारा शरी म कि आप फिर और टॉजार तक और ती शाल टोटल नौगरी की में अर्टीश अठार फाउज में और 20 तीए में एक इसो तीज में चलेंटीए में और उसके बाद यहां गाउं का डॉन होने का मौर्चा भी बुबु ने समाल रहा है तो चलिए वाह लोग फिलाल चावी और अलमेट ले लिया है गाड़ी का ओर आज जो गाड़ी आम ली जा रहे है पँलसर 220 जो कि है भतीज की बतीज और मताम हमारा देखता है वह उसको बतीज तो चलिए फिलाल गाड़ी आगे आठ्या वाज पर लगी यह बदरीनात मैं चलिए वाई लोग फिलाल गाड़ी आड़े को थोड़ा गरम कर देते हैं क्योंकि यह दो थी मैनेसे है चली नहीं एक अभी देखते हैं को आपको उत्ती गाड़ी झाल गाड़ी हैं आगे बढ़ते हैं अभी फिलाल हम लोग रुके हैं बंदलीमा से थोड़ा आगे वाले बैंड पे और बंदलीमा में हमारा धांग घर यानि पोस्ट आफिस वगेरा भी रहता है जहां पर पुराने टाइम पे हमारी चिठ्थियां वगेरा आती थी और बंदलीमा को सबसे पादक का छेतर भी जाना जाता है और यह जो रूड आप देख पा रहे हैं यही आगे जाके आधी केलास तक जाती है तो गाइस अभी फिलाल हम लोग पहुंच चुके हैं राड़गाओं पर और यहां से हमारे ना स्कूल जाने का रस्ता भी है जहां तक मैंने 10th क्लास तक पड़ा था जी आई सी हचीला करके बागी या थोड़ा सा पाइक हो ना मेरे को एक प्रोब्लम देखने को मिल दी है बाइक का जैसे गेर डाले उसके बार रेस खींच रहे ना पता नहीं यह नीचे से कहीं से आवा जा दी है खट करके अभी दिखाना पड़ेगा एक बार और थोड़ा सा गेर सिस्टम पर थोड़ा एसी हो रहा है आगे बढ़ते हुए हम लोग एक खूपसवरसी लोकेशन पर रुके हुए है जहां पर की कंगनात बाबाजी का मंदिर है और यह लोकेशन है रणगाओं में और रणगाओं के भट लोग इनको इस्टिदेवता के रूप में पूछते हैं जिस परकार से हम लोग इस्टिदेव हरिचन स्वामी जी को अपने कुल के इस्टि के रूप में पूछते हैं उसी परकार इनलों का यह मंदिर है और इस मंदिर में मैं बहुत कम बार विजिट किया हूँ यार साइद एक या दू बार आया हूँ सा है आज अभी फिलाल मैं हूँ गंगनाद बाबाजी के मंदिर परिसर में गंगनाद बाबाजी के बारे में कहा जाता कि बाबा डोटी नैपाल के राजा थे और तेरेवर्दसगी आयूमें ने राजपार्ट ट्याक कर जोगधारन कर लिया था और बाबा बाबा के बारे में यह भी कहा जाता है कि बाबा घट-घट के वासी और रंगदारी जोगी हैं साथी साथ इन्हें पहत्तर विद्याओं का ग्याने भी माना जाता है और कुमाम मंद से आगे की तरब को रवाना होते हैं और अपनी जर्नी को करते हैं तो वहीं फिलाल अभी हम लोग हैं हैं मंदिर परिसर में मलिकार्जुन महादेफ सवामी के मंदिर परिसर में और यहां पर बहुत सारे मंदिर का सम्व है जहां पर से हम रास्ते से एंटर किये थे वहीं से मंदिरों के छोटे-छोटे समूँ बने हैं जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं हनुमान जी का मंदिर है उसके बाद आदिसक्ति का मंदिर है उसके बाद ये है मलिकारजुन देप स्वामी जी का मंदिर जहां पर मैं ग यह कितना ही प्यारा लग रहा है आज कल की देट में बहुत सारी जगह बने आधुनी तरीके बट रहने देना चाहिए बागी मंदिर परिशर के नीचे साइड ठीक यहां पे काफी सारे पेड़ फूल लगा रहे और चार दिवारी के रूप में यहां पे ना जाली लगाई ग मंदिर परिशर के अंदर एंटर ना करें और मेरे ठीक सामने यहां पे एक बड़ी सी घंटी लगाई है जिसको बाबा साम को बजाते हैं बोले मैं भी आपको इस घंटी की प्यार इसी दुन सुनाना चाहूंगा रेडी वन टू त्री और मंदिर परिशर के ठीक सामने यहां पे आपको एक नदी दिख रही होगी यह नदी है साइसे काली गोरी नदी का संगम है जो कि यहां से जाके लोहा घाट में मिलता है वहां पे पांच नदियों का संगम है मेरे ख्याल से और फिर उससे आगे यह मिलती है टनकपूर में सारदा नहर को टच करती है चलिए गाइस यहां भी हम लोग हुआ आना हो गया मतलब आज पहली बार मैंने विजिट किया यहां पर और काफी अच्छा लगा यहां पर आके सुकून तो मिलता ही मिलता है पहाड़ में आप कहीं भी चले जाओ मंदिर म मंदिर पर इससे वापस आते टाइम यहां पर राइट साइड में एक बड़ा सा जूला भी है बावी जूला इस पर भी जूलते होंगे कई लोग मैं भी ट्राय करता हूं पर में कुछ डर जादा लगती है अब लोग आगे से अपना फ्यूलब भी कड़ा लेते हैं काल के लिए भी कोई दिक्कत नहीं होनीचे फ्यूलियोर की तो चलिए वाई लोग फिलाल मैं पहुंच वह हूं अपने घर वाली रोड में अब यहां से सफर बच है सिर्प और सुछ चार किलोमेटर का बागी यार गाड़ी का काम अमने करा दिया और भी थोड़ा सा काम रहेगा जो कि साइद भतीज के आने के बाद भतीज कराएंग तो पढ़ता है यार इतने टाइम से और आज का वीडियो ना काफे जादा लंबा हो गया तो देखेंगे सौट-सौट रखने की कोशिज करेंगे कल की वीडियो को और कल की राइट के लिए आप लोग ताहिया रहेगा जो कि घर से होने वाली है एक मंदिर की तरप को घंड पूरा फूल्स हो कर रहा है तो चलिए फिलाल टाइम हो चुका भी साम का अलमोस्त तीन बजे के करीब और अब जाके हम लोग घर पहुंच रहे हैं यार काफी ताइम लगया क्योंकि थोड़ा सा गाड़ी बनाना फिर घूमे भी हम लंबा घूमे काफी आज का टूर अच् आज की वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं काफी लंबी घिच लिया आज की वीडियो मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आए होगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप झाल झाल झाल